दोस्तों, क्या देश के सबसे अमीर शख्स गौतम अडानी झूठ बोल रहे हैं? क्या गौतम अडानी की वजह से गांव के गांव तबाह हुए जा रहे हैं? क्या गौतम अडानी की वजह से पेड़ पौधों को खतरा हो गया है? क्या गौतम अडानी की कथनी और करनी में फर्क हो गया है? दरअसल ये सवाल हम इसलिए आपके सामने रख रहे हैं क्योंकि एक रिपोर्ट सामने आई है। उस रिपोर्ट के मुताबिक अगर देखा जाए तो गौतम अडानी की जो फैक्ट्रियां हैं, जो गौतम अडानी जो है कोल मामले में सबसे ज्यादा जाने जाते हैं, चाइना के बाद इंडिया का नंबर आता है कोल मामले को लेकर के। गौतम अडानी की वजह से ये कहा जा रहा है कि भारतीय गांव जो हैं वो पूरी तरीके से खत्म हुए जा रहे हैं। जहां पर हरे भरे पेड़ पौधे हुआ करते थे, आज वहां पर सब कुछ उजड़ चुका है, वहां पर लोग अब रह नहीं रहे हैं। ऑक्सीजन जो है लेवल इतना ज़्यादा कम हो रहा है कि अगर हम मौजूदा राजधानी दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर सांस की जो है दिक्कत वो काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन अगर पूरे देश की हम बात करें तो इतने बड़े-बड़े घने-घने जंगल थे, उन सभी जंगलों को काटने का और पेड़ पौधों को जो है उजाड़ने का आरोप गौतम अडानी पर लग रहा है। इसके इतर एक दूसरी भी खबर आपके सामने रखेंगे जिसमें ये बताया गया है गौतम अडानी के ग्रुप की तरफ से ही कि गौतम अडानी जो है 2030 तक कई मिलियन जो पेड़ पौधे हैं वो लगाने का लक्ष्य रखे हुए हैं। 2023 चल रहा है और 2030 तक का जो वादा किया गया है, क्या ये अपनी उन सभी किए गए कामों पर पर्दा डालने के किया जा रहा है जिसमें गांव के गांव पूरे उजड़ गए हैं, गांव को नुकसान हुआ है, वहां पर रहने वाले लोगों को नुकसान हुआ है। तो बिना देरी के सबसे पहले हम आपको उस खबर से ही मुखातिब करवा देते हैं। The guardian, guardian नाम का एक वेबसाइट है, इस पूरी वेबसाइट की तरफ से इस खबर को लिखा गया है और हालांकि ये पूरा जो आर्टिकल है वो इंग्लिश में है, लेकिन मैं आपको इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके लेकर के आई हूं जो मैं आपके सामने रखूंगी। इसमें क्या-क्या चीजें हैं, सबसे पहले जो हेडलाइन है वो हम आपको बता देते हैं, जिसमें लिखा है it was a setup we were fooled the coal mine that ate an Indian village. यानी ये एक जो सेटअप था वो हम लोगों को मूर्ख बनाने के लिए था, यानी बेवकूफ बनाने के लिए था। कोयले की खदान जिसने एक भारतीय गांव को खा लिया है, कोयले की खदान के नाम पर जो है लोगों को बेवकूफ बनाया गया, लोगों को मूर्ख बनाया गया और ये कहा गया कि आपका डेवलपमेंट होगा, आपको नौकरियां मिलेंगी, लेकिन उन कोयले की खदान के नाम पर पूरे पूरे गांवों को खा लिया गया। ये इसमें हेडलाइन देते हुए साफ तौर पर जो आरोप है वो लगाया गया है। लिखा है, in a pristine forest in central India the multi billion dollar mining giant Adani has razed trees and homes to dig more coal. How does this kind of destruction get the go ahead? यानी ये जो खदान खोदने का तरीका है और एक के बाद एक जगह पर मिट्टी खोद खोद कर, पेड़ों को काट काट कर जो कोल का अपना जो धंधा है उसको बढ़ाया जा रहा है, ये इंडिया में कैसे संभव हो पाया है? और अंकुर पालीवाल की तरफ से इस पूरे मामले को तफ्तीश से समझाने की कोशिश की गई है। इसमें यह भी कहा गया है कि जिस जंगल को काटने का आरोप लगा है, हालांकि बहुत सारे जंगल हैं, लेकिन इस जंगल जिसमें इस जंगल की बात की जा रही है जहां पर छत्तीसगढ़ में ये पूरा जो है जंगल था वो यहाँ पर स्थापित था, वहीं पर लोगों के गांव हुआ करते थे, लोग हंसी खुशी रहा करते थे। लेकिन इस जंगल में दरअसल अनुमान ये लगाया गया है इस रिपोर्ट के मुताबिक कि अगर इसको काटा गया है तो इसमें पांच बिलियन टन जो कोयला है वो निकला है और पांच बिलियन टन कोयले के लिए ये पूरे गांव को उजाड़ दिया गया। ये कोयला जो है वो सतह यानी जो पृथ्वी होती है उसके काफी ज्यादा करीब था, जिससे खनन करना और ज्यादा आसान हो गया। संघीय सरकार, इसमें नाम दिया गया है सरकार को, संघीय सरकार इस क्षेत्र को तेईस कोयला ब्लॉकों में विभाजित किया है, जिनमें से छह को उसने खनन के लिए मंजूरी दे दी। यानी सरकार पर सीधा-सीधा ये आरोप लगाया गया कि जब उन्हें पता था कि यहाँ पर रह रहे लोगों को इससे परेशानी होगी, फिर भी उन्होंने खनन के लिए मंजूरी दे दी। अडानी समूह को उन छह में से चार खदानों का ठेका दे दिया गया, जिसमें केटे और आसपास के गांव भी शामिल हैं। इन खदानों के निर्माण की वजह से कम से कम अठारह सौ अट्ठानबे हेक्टेयर जो वन है यानी जो पूरे जंगल हैं, उसके साथ साथ जो जमीन है वो नष्ट हो जाएगी। केटे के तहत विशिष्ट कोयला ब्लॉक में करीब चार सौ पचास मिलियन टन कोयला है, जिसकी कीमत करीब पांच अरब डॉलर है। यानी ये जो सारा खेल है वो दरअसल पैसे का है और पैसे के लिए कुछ भी किया जा सकता है। वातावरण को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, पेड़ पौधों को काटा जा सकता है। पांच अरब डॉलर की कीमत की वजह से लोगों को शांति से जो रह रहे हैं उनको अव्यवस्थित किया जा सकता है। आपको बता दें कि भारत, शुरुआत में मैंने आपको बता दिया कि भारत जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा कोल उत्पादक है। इसमें एक आंकड़ा भी दिया गया है नाइनटीन नाइंटी एट का, यानी उन्नीस सौ अट्ठानबे का, जिसमें ये पूरी जो है गिनती की गई थी कि उन्नीस सौ पचास के बाद से टू पॉइंट फाइव मिलियन से ज्यादा जो भारतीय खनन परियोजनाएं हैं उनमें से विस्थापित किया गया है। उसके बाद के सालों में बहुत से और भी लोग विस्थापित किए गए होंगे, लेकिन उसका आंकड़ा इसमें नहीं दिया गया है। कोयला क्षेत्र देश की वार्षिक बिजली का लगभग 70% जो है उत्पन्न करता है और कम से कम 2.9 मिलियन लोगों को रोजगार भी देता है। जबकि भारत ने 2030 तक अपने कार्बन उत्सर्जन को 2005 के स्तर से 45% कम करने का वादा किया है। कोयले को चरणबद्ध यानी सीरीज वाइज अगर देखा जाए तो उसमें समाप्त करने की उसकी कोई योजना दरअसल है ही नहीं, और ये पर्यावरण के लिए बुरी खबर है। कोयले से चलने वाली बिजली ग्रह पर सबसे गंदे ईंधन स्रोतों में से एक मानी जाती है। लेकिन अगर दूसरा फैक्ट देखा जाए तो ये जो पूरा कोयला का खनन हो रहा है, इससे सबसे ज्यादा अडानी जैसे लोगों को फायदा पहुंचाता है। उनके लिए अच्छी खबर हो सकती है, लेकिन लोगों के लिए ये अच्छी खबर नहीं है। पिछले तीन दशकों की अगर बात की जाए तो तीन दशकों में अडानी ने भारत की अर्थव्यवस्था के लगभग हर क्षेत्र में सीवेज उपचार से लेकर डेटा प्रोसेसिंग, खाद्य तेल से लेकर सौर पैनल, परिवहन से लेकर मीडिया तक अपना विशाल जो समूह है वो फैला दिया है। सारे के सारी जो चीजें हैं जो मैंने आपको बताई हैं उनमें से मैक्सिमम जगहों पर अडानी का ही कब्जा है। यहाँ तक कि नई दिल्ली में जो है कई सेबों का जो पूरी की पूरी फैक्ट्रियां हैं उस पर भी अडानी के स्टिकर लगा दिए गए हैं। ये इस पूरी खबर में बाकायदा मेंशन किया गया है। इसमें ये भी बताया गया है कि कुछ साल पहले तक भारत के 90% से अधिक कोयले का खनन सरकारी स्वामित्व वाली कंपनियों की तरफ से किया जाता था, यानी जो सरकारी कंपनियां हो करती थी वो कंपनियां कोयले का खनन करती थी। लेकिन अब हाल ही के सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासन आने के बाद इस काम को करने के लिए तेजी से निजी कंपनियों की तरफ रुख कर दिया गया। इस बदलाव की मुख्य लाभार्थियों में यानी जिनको फायदा हुआ है उनमें से एक सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है गौतम अडानी का। गौतम अडानी ने अपने साम्राज्य का जिस तरीके से विस्तार करना जारी रखा है, भारत सरकार के शीर्ष स्तरों पर उनका प्रभाव जांच के दायरे में आ गया है। अडानी प्रभावशाली राजनीतिक हस्तियों के साथ साथ बहुत निकटता से काम भी करते हैं। पर पत्रकार परंजय गुहा ठाकुरता ने अरबपति को स्पष्ट रूप से बदनाम करने के लिए भारतीय अदालत की तरफ से उसके खिलाफ एक गैंगिंग आदेश जारी करने से पहले ये बताया गया है इसमें पूरी रिपोर्ट में कि ऐसा कहा था कि इसे क्रोनी कैपिटलिज्म कहें, ओलिगार्की कहें, रेगुलेटरी कब्जा कहें, या फिर अगर छोटे शब्दों में कहा जाए तो उसको अडानी की कहानी कहा जाए, जिसकी वजह से अडानी आज इतना ज़्यादा उनका जो साम्राज्य है वो बढ़ गया है। एक के बाद एक चीज़ों पर अडानी का ही कब्जा हो रहा है, उसको वो खरीद रहे हैं। हिंदुस्तान में ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो प्राइवेट हो गई हैं, जिनका जो अधिकार है वो अडानी के पास पहुंच गया है। और अब दूसरी जो एक खबर है जो मैंने आपको शुरुआत में जिक्र किया था, जिसमें ये पूरा का पूरा जो लक्ष्य है वो अडानी की तरफ से रखा गया था कि 100 मिलियन, मैंने एग्जैक्ट आपको वो आंकड़ा नहीं बताया था, लेकिन रिपोर्ट में ये साफ है कि 100 मिलियन ट्रीज जो है वो 2030 तक अडानी ग्रुप की तरफ से लगाया जाएगा। लेकिन एक और ट्वीट पर आपकी नजर डलवाना चाहेंगे। ये ट्वीट बड़ा ही इंटरेस्टिंग है और इस ट्वीट को जो है आप देखेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आखिर एक साल में ऐसा क्या हो गया कि अडानी जो है टॉप टेन में भी नहीं आते थे richest person in the world में, वो अब तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं। आखिर एक साल में ऐसी क्या-क्या चीजें बदली हैं, पूरा एक जो ग्राफ है वो बताया गया है और जिसमें अप्रैल 2022 के बाद से अडानी की संपत्ति में अथाह जो वृद्धि हुई है उस पर सवालिया निशान खड़ा हो गया है। क्रिप्टो गौरव की तरफ से पूरा ट्वीट किया गया है जिसमें बताया गया है वीडियो शेयर करते हुए कि the rise of Gautam Adani, the top ten wealthiest billionaires, इनमें गौतम अडानी थर्ड पोजीशन पर आ गए और उन सभी लोगों को पछाड़ते हुए जो दो नंबर पे थे, तीन नंबर पे थे, सबसे ज्यादा इनके पास संपत्ति आ गई। पॉल कोशी की तरफ से भी ये कहा गया है, जैसा इस रिपोर्ट में मैंने आपको बताया कि इसमें कहा गया है कि जब से मोदी सरकार शासन में आई है तब से ही गौतम अडानी को ज्यादातर जो कोल मामले थे उनको हैंडओवर कर दिया गया कि उनको फायदा हो सके। तो इसी चीज से जुड़ा हुआ एक ट्वीट भी है पॉल कोशी का, इन्होंने लिखा है कि this is how the BJP corruption system works. ये आपके सामने है कि BJP का जो करप्शन सिस्टम है वो किस तरीके से काम करता है। Narendra Modi stays on power through the money financed by Gautam Adani. Narendra Modi सत्ता में इसलिए बने हुए हैं क्योंकि उनको जो है गौतम अडानी को मदद करनी है। In return Modi government robs people of India their due revenue by handling over key assets to Adani free of charge. और मोदी जो गवर्नमेंट है वो आम लोगों को लूटने का काम कर रही है टैक्स के नाम पर, ताकि उनका जो रिवेन्यू है वो हो सके जो अडानी से नहीं हो पा रहा है। और इस तरीके से जो अडानी को है, चाहे एयरपोर्ट की बात कर लीजिए या फिर बाकी कुछ बैंकों की बात कर लीजिए, हर एक जो है चीजों के ऊपर सिर्फ और सिर्फ अडानी का ही अधिकार जो है वो स्थापित हो गया है। अब इस पूरी रिपोर्ट को लेकर आप क्या समझते हैं और आप क्या सोचते हैं कि क्या वाकई ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं अडानी पर उनका वास्तविकता से ताल्लुक है या फिर ये सिर्फ और सिर्फ एक मिथ्या ही साबित होंगे? इस पूरी रिपोर्ट पर आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद।